आप यहां मझे बताओ कि शादी करेंगे तो लाव मेरज करेंगे या रेंच मेरज दोनों नहीं करूंगा बस एक दो बीवी होनी चाहिए है आगे कम बाल है एक ने कम कर दें दूसरे तो प्रिकुल गंजा कर देंगे मैं नहीं वसूस करता हूँ असलारे को नाजरीन आप देख रहे हैं मस्क्रिया चैनल मैं हूँ आपकी होस्ट रफसा मलिक जी नाजरीन हम आज बात करेंगे शादी पर शादी लोगों से पूछेंगे लाव मेरज करने चाहिए फिर या अरेंच मेरज आए फिर चलते हैं क्या नाम है शैजाद अली खान मुझे यह बताएं होदे खान साब होवाले खान साब नहीं है ौर आप शादी करेंगे ललव भाले हुआ रख शादी करेंगे घर वाले वह ही नहीं करवा कोई है नजर में नहीं नजर में तो यही है सामने बेठा हूँ वह तो लड़का है बस फिलाल तो यही है बाद में देखेंगे बाकी आपके घरवाले के जा लड़के से कर ले आप तो कहीं कोई बानी कोपरेट कर ले तो नहीं वह यह कर लेगा कोपरेट यह भी कर लेगा इस parody केसे चाईए लड़की यह सब नो किसे लड़की किसा लवग नहीं हुआ का मेडम सारी जिन देगी बाइज लड़की आते होगे उसके साथ मेठा हूँ क्या नाम है शैजी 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 शादी जो इनसान को लामेर्ज करने चाहिए रेंज मैं इस बारे में कुछ नहीं कहूंगा अभी क्यों कि अभी मैं कुछ कहा नहीं सकता मेरे जहन में कुछ ने लड़की बागगी जिसके साथ आधा यहीं बस मिलती है निसान को ठोकर मिलती है उसके बाद बंदा फिर हो जाता है करोगे नहीं वाल देन की जो मर्जी होगी तो रेंज मैंने का हुआ कि मैं आपको जादा तंग नहीं करूंगा लड़की ढूंड़ने के मामले में अब अब देख रहे हैं तो मुझे बताएं कि आप मैंच करेंगे या रेंच मैंच मैंच मैं मैं अंडरस्टेंडंग को प्रेफर करता हूं तो लहाजा मेरी पसंद तो यह होगी कि शादी अपनी पसंद से करनी चाहिए कहां तक देख रहे हैं बस देख रहे हैं तो काफ के पाहरों पर नज़र आ रही है मिन कामयाबी होगी कैसे T20 World Cup की तना भी काम उमीद लगागे बिलकल बिलकल उमीद पे दुनिया कायम है वो मिला नहीं है मैसे क्या क्या कर रहें बस गुमने आया है गुमने आया है जी जी लड़की टून रहे है लड़की कोई कहा नहीं जा सकता अधिक करेंगे एयरेंच मैरेजह अफकोरोश लड़ मैरेज करेंगे जायरी बाद लव मैरेज की जा तो जिन्दगी स्कॉन से खुजरेगी और क्यादी क्या बाद ऐसे किसी की भी प्रशाव स्कॉन से नहीं खुजरती नहीं वो अपने पर डिपेंड करता है ऐसी बात नहीं है कहां से आया है मुझफर गड़ से मुझफर गड़ से पंजाबी आती है उर्दू भी आता है पंजाबी आती है दो नजब आने आती है जी जी वो नहीं आता मुझे ये बताएं आप शादी लब मेरेंच करेंगे या रेंच मेरेंच मेरे शादी हुई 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 है आपकी हुई हुई है जी जी ऐसे गुजर रही है बहुत अच्छी लब थी या रेंच लब थी ओ बस एक दो बीवी होनी चाहिए वो क्यों वैसे महबबत होनी नहीं जी मैंनी मसूस करता हूं तो बाइसे क्या नसीयत करते है जी जिए लाव मेरेज़ करने है या अब जी करोगे तो लाव मैने चाहिवागे यह अरेज्ट मेरेज़ा है मैं घरवालों की मर्झी से करनी है वो क्यों बस गारवालों की मर्जी से करनी है अच्छा दाने शाले मुझे ये बताएं कि अगर आप शादी करेंगे तो लाव मैंज करेंगे या रेंच मैंज दोनों नहीं करूंगा क्यों शादी अच्छी नहीं लगती है नहीं रेस्पांसिबिलेटी आ जाती है और मैं ऐसा बंदा ही नहीं हूँ जो रेस्पांसिबिलेटी उठा सके शादी नहीं करूंगा अगर कोई अच्य लागी तो, अच्छी अभी तक तो नहीं लागी, लाग भी सकती है, लग गई तो फिर शादी नहीं करूगा, जिब धिर शादी करेंगे, क्यों? बजय से रिलेशन चलाँगा, लगता है यह फागिल होगी यह तो गलत है ना, गलत कैसे, हराम करेंगे, आप पहर चीज को वहां क्यों ले जाती हैं आप यह मुझे यह बताओ कि शल्द लाव मेरेज करोगे यह रेंज मेरेज्ट क्यों बहुत सारे फायदोते हैं आपके अंडरस्टेंडिंग भी होती है दोनों की तो इस वज़ा से आइधिंग इस मौर एप्रोप्रेट तो गो फर ला चाहिए मुझे यह बताओ कि अगल लाव मेरेज करोगे यह रेंज मेरेज करोगे ऑविसली एरेंज मेरेज क्यों नैच्छल सी बात है ममा बाप की रदामंदी से महां बापा तुमारे डूंडे ना तो फिर डूंडेंगे वो तो लाजमी है क्यों कि वाई पैदा किया तो अरेंज मेरेज क्यों क्यों कि लाव में टोट भी जाती है और माबाब के बिना होती है मुझे तो तुम अभी कुछ दिन पहले कह रहे था कि मैंने लाव मेरेज कर नहीं है कि अजाए की रिवया क्यों कि जो तो अब मेरी जैसे के एंजन्टीशन नहीं है तो मुझे जिस नजारीए ett condi देखती है वो मुझे जान तक लगता है कि वो कहते है कि ऐसे शक्स से शादी करके क्या फाइदा कि वो जो अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर सकता तो मेरे लिए क्या करेगा पूरी जिंदगी हाला कि उसको नहीं पता कि बैक्रोंड पर मैं उससे भी फास्ट हूँ किसी को पसंद का लोना इए खिलाओ आजकल की लड़की सारी यहिंगे केदें आपका यार मेरी शादी होने ऐख तो टेम्दें जाए अगलाम कार्म से खाइश यह मजए बता हैं कि आपज़ भी आपकोष कॉयाँ हमारी लब मेरेज़ करने चाहिए ए रेंज़ मेरेज़ वो क्यों वो इसलिए की वो खोंदानी तिल्गात बहुत अच्छे रहते हैं लो मेरेज़ मेरेज में आपनीड है अपीर यक दम से हो जाता है आपनी आर मैश करनी चाहिए या फिर अरेंज मैनेज़ लोगों है यह कहना था कि लव मेनेज निज çevre ऑगा अगर आपको हमारा शो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करना मत बुलिएगा मुझे दें इजादत आला हाफिज